सो now Trident limited, अब देखिए स्टॉक आ चुका है चालीस रुपए के लेवल के आसपास। बहुत ही अच्छी खासी तेजी हमें देखने को मिली है, दस परसेंट की तेजी काफी लंबे समय बाद हमें देखने को मिली है स्टॉक में इंटरडे में। अब ऐसा क्या चल रहा है कि स्टॉक जो है वो लगातार रॉकेट हो रहा है? क्या ये एक टर्न अराउंड स्टोरी Trident के अंदर बन चुकी है या फिर कोई एक अलग रीजन है जिसकी वजह से Trident के ऊपर काफी इंपैक्ट आ रहा है और आगे भी इंपैक्ट आने वाला है? तो एक सटीक एनालिसिस हमने किया था Q1 के दौरान और लगातार हम इसके Q1 के नंबर्स एक्चुअल में सॉरी क्वार्टरली नंबर्स हम हमेशा जज कर रहे हैं काफी क्वार्टर से, क्योंकि हमें दिख रहा है कि अनसर्टेनिटी बिजनेस के अंदर बनी हुई है जिसकी वजह से नेट सेल पर काफी दबाव हमें देखने को मिला और नेट प्रॉफिट पर भी और भी ज्यादा दबाव देखने को मिला, मार्जिन्स में प्रॉब्लम है। तो ये दिक्कतों की वजह से स्टॉक परफॉर्म नहीं कर पा रहा था। और Q1 में मिक्स नंबर थे, तो मिक्स नंबर पे मैंने आपसे कहा था कि ये स्टॉक गिरेगा नहीं, हो सकता है कि ये नीचे खुले लेकिन वहां से रिकवर कर जाए। सेम टू सेम आपका यहाँ पर यही होता हुआ नजर आया, लेकिन कोई outperform करके नहीं दिखाया। फिलहाल ये outperform करके दिखा रहा है अपने क्वार्टरली नंबर को पीछे छोड़कर। ऐसा क्या रीजन बना हुआ है? देखिए कोई टर्न अराउंड स्टोरी फिलहाल दिखाई नहीं दे रही है इस वक्त, लेकिन एक रीजन है इसके अंदर जो कि पूरा सेक्टर जो है वो outperform कर सकता है। आपको जैसे मार्केट में देखने को मिल ही रहा होगा कि कभी केमिकल सेक्टर के अंदर तेजी है तो कभी किसी और सेक्टर के अंदर तेजी है। यहाँ पर सेक्टोरियल तेजी यहाँ पर पॉसिबल है। तो आप सेक्टोरियल तेजी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे सेक्टर्स हैं जो हंड्रेड प्लस परसेंट का रिटर्न आपको डिलीवर कर रहे हैं। ये छह महीने का मैं आपको बता रहा हूँ, ये छह महीने का आपका रिटर्न है टेक्सटाइल का। छह महीने में आपका 59.37 का रिटर्न आपको डिलीवर किया है टेक्सटाइल सेक्टर ने। यानी कि आपके पास अगर टेक्सटाइल सेक्टर अगर आपके पोर्टफोलियो में जुड़ा हुआ है तो 59.37% एक एवरेज रिटर्न आपके पास आता हुआ दिख रहा है। तो ये है बड़ी बात, क्योंकि बहुत सारे ऑलमोस्ट सारे के सारे जो सेक्टर्स हैं वो outperform कर रहे हैं, outperform कर रहे हैं। लेकिन आपका कुछ सेक्टर्स हैं जैसे कि मीडिया एंड एंटरटेनमेंट, वो एक लौता सेक्टर है जो कि माइनस थर्टी परसेंट का नेगेटिव रिटर्न डिलीवर कर रहा है। उसके बाद दो तीन सेक्टर आते हैं जो कि पंद्रह बीस परसेंट का रिटर्न है। उसके बाद आता है आपका टेक्सटाइल सेक्टर जो कि यहाँ पर जो है आपका एक फिफ्टी नाइन परसेंट का रिटर्न छः महीने में डिलीवर किया है। तो इसने सबसे लोएस्ट अगर हम देखें तो लोएस्ट पर चल रहा है ये। दैट्स वाई पॉसिबल है कि टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर तेजी बने। तो आपकी जो स्टॉक्स हैं टेक्सटाइल के वो अगर outperform करना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर एक कहीं ना कहीं एक इंडिकेशन मिलेगा कि Trident में भी एक अलग इम्पैक्ट, एक अलग तेजी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो ये एक सेक्टोरियल परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को मिल सकता है Trident के अंदर। लेकिन फिलहाल जो है जब तक क्वार्टरली नंबर्स चेंज नहीं होंगे, जब तक मार्जिन चेंज नहीं होगा, मार्जिन स्टेबल नहीं होगा, तब तक यहाँ पर जो है आप ये कह सकते हैं कि फंडामेंटल तेजी जो है ना वो नहीं दिख रही है। और बहुत सारे यहाँ पर पॉइंट्स हैं जो कि आपको बताते हैं कि तेजी होनी थी थोड़ी बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी बहुत।
49.84 पर आपका पी रेशियो आ चुका है। अगर पूरा सेक्टर परफॉर्मेंस परफॉर्म करेगा, जैसे कि पेज इंडस्ट्रीज, जैसे कि बाकी बाकी वगैरह वगैरह, जैसे कि पेज इंडस्ट्रीज, जैसे कि बाकी टेक्सटाइल के अंदर जो आते हैं, वो अगर outperform करेंगे तो आपका कहीं ना कहीं रब ऑफ इफेक्ट जो है वो trident के ऊपर दिखेगा। दस परसेंट की तेजी बहुत बड़ी तेजी होती है, इसको इसको भी ध्यान रखें। आप ऑलमोस्ट 50 के पी रेशियो पर पहुंच गए, इंडस्ट्री भी आपका 61.39 है। अब इसके अगर आप क्रॉस कर जाएंगे इंडस्ट्री पी के, तो आप एक अनुमत आप यहाँ पर महंगी वैल्यूएशन पर जाने लगेंगे, जबकि आपकी क्वार्टर दर क्वार्टर प्रॉब्लम चल रही है। तो ये कैसे फेस करेगा? जब तक क्वार्टरली नंबर चेंज नहीं होंगे, मार्जिन्स में स्टेबिलिटी नहीं आएगी, तब तक लग नहीं रहा है कि यहाँ पर जो तेजी हुई है वो टिक पाएगी। स्टॉक बहुत ही स्ट्रांग है ये तो हम कह सकते हैं, लेकिन आगे क्या होगा वो एक अनसर्टेनिटी बन सकती है, बन सकती है। अगर क्वार्टरली नंबर अच्छे आ गए और उसकी होप में अगर ये तेजी हो रही है, क्योंकि देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप देखें तो यूएस की इकोनॉमी काफ़ी स्ट्रांग है और यूएस के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट जो है वो ये एक्सपोर्ट करते हैं, तो वहाँ खरीदारी जब तक बनी रहेगी ना, trident और बाकी टेक्सटाइल के अंदर तेजी बनी रहेगी, ये तो यहाँ पर ऐसा मानना लग रहा है। और यहाँ पर बुक वैल्यू देखिए 4.71 टाइम के बुक वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है ये स्टॉक है, 8.41 की बुक वैल्यू है। अब इसके कॉम्पिटिटर कितने बुक वैल्यू पर है, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा price to book value work कर रहा है पेज इंडस्ट्रीज। अब देखिए इसका एक अलग रीजन ये कि ब्रांड का आ जाता है, यहाँ पर एक आ जाता है जॉकी का, वो फैक्टर यहाँ पर आ जाता है। वेदांत फैशन दूसरा ऐसा है जो कि यहाँ पर अपने प्राइस टू बुक वैल्यू पर 20.58 टाइम ऊपर वर्क कर रहा है। तो सबसे सेकंड अगर हम कहें महंगा स्टॉक तो वो वेदांत फैशन कहीं ना कहीं बुक वैल्यू के हिसाब से दिख रहा है। बाकी पूरा सेक्टर अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपको प्राइस टू बुक वैल्यू आपको six five four three two one ऐसे आपको देखने को मिल जाएंगे, यानी कि स्टॉक्स जो हैं वो छः के दायरे में ही वर्क कर रहे हैं, छः के मल्टीपल टाइम में ही वर्क कर रहे हैं, ऐसा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो क्या ये सेक्टर के अंदर आउट परफॉर्मेंस बनेगा? पता नहीं बनेगा या नहीं बनेगा। अगर बनेगा तो आपको उसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा शॉर्ट टर्म में ज़रूर। हो सकता है कि यहाँ पर अगर टेक्सटाइल सेक्टर अगर यहाँ से झूमना स्टार्ट करे तो शॉर्ट टर्म में आपको एक अच्छा खासा रिटर्न जो है वो डिलीवर करके दे trident लिमिटेड। हो सकता है कि यहाँ पर आपको 10% से 15% की और तेजी यहाँ पर देखने को मिल जाए। और इस वक्त सबसे हाईएस्ट पी रेशियो दो ही होल्ड कर रहे हैं, पेज इंडस्ट्रीज और आपका वेदांत फैशन, उसके बाद केपीआर मिल्स लिमिटेड, उसके बाद आता है trident लिमिटेड, फोर्थ पोजीशन पर है इसका पी रेशियो। तो अभी यहाँ पर इंडस्ट्री भी आपका 61.84 समथिंग और उसके दायरे में ही वर्क करें ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि एक दायरे में वर्क करेंगे और नंबर्स अगर अच्छे आ जाएंगे तो फिर एक आउट परफॉर्मेंस बनती हुई नजर आएगी। एक अच्छी खासी होप जो बिल्डअप थी पहले से, वो एक आउट परफॉर्म में एकदम चेंज होती हुई नजर आएगी। और लगभग चार क्वार्टर हो गए हैं इसको कवर करते करते, ऑलमोस्ट फोर क्वार्टर, और लगातार हम देख रहे हैं नेट सेल ग्रोथ जो है ना वो कभी प्लस कभी नेगेटिव जाती है, और लगातार ये स्टॉक जो है वो परफॉर्म नहीं कर पा रहा है क्योंकि बिजनेस के अंदर अनसर्टेनिटी है। और क्यू वन में हमने इसे कवर भी किया था कि कहाँ से प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन ये शॉर्ट टर्म की प्रॉब्लम है। अगर आप देखें तो ये शॉर्ट टर्म की प्रॉब्लम है, बस यहाँ से वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा महंगी ना हो कि पता चला कि भैया अगर दुनिया में मंदी आ गई, जैसे कि लग नहीं रहा है कि मंदी आएगी, यहाँ पर सॉफ्ट लैंडिंग की बात करते हैं, अगर वैसा ही होता है तो कुछ बड़ा इंपैक्ट नहीं देखने को मिलेगा टेक्सटाइल पर भी, लोग खरीदारी करते रहेंगे, पैसा बना रहेगा, तो वो सब रहने वाला है। लेकिन फिर भी आप देखिए जीडीपी स्ट्रांग होने के बावजूद भी ऐसे नंबर्स डिलीवर कर रहा है trident. हो सकता है कि कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम बन रही हो या कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल जो है सीधी सी बात है, यहाँ पर एक आउट परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिल रहा है नंबर्स में। तो जब तक ये नंबर क्वार्टर दर क्वार्टर चेंज नहीं होंगे तब तक एक विश्वास नहीं आ रहा है, ये है। तो यहाँ पर ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो क्वार्टर दर क्वार्टर नंबर्स पर ध्यान दें। फिलहाल जो टेक्स्ट, टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर अगर तेज़ी आती है तो उसका आप लाभ उठाइए, बेनिफिट उठाइए, सिंपल है। तेज़ी किसको बुरी लगती है, तेज़ी का बेनिफिट उठाइए, लेकिन क्वार्टर नंबर जो है वो उस पर गौर करते रहिए। क्यू टू के नंबर्स आएंगे उसमें देखिएगा कि कैसे नंबर आ रहे हैं, क्या क्वार्टर दर क्वार्टर कुछ चेंज हो रहा है। तो यहाँ पर नजर रखिए कि एंटायर टेक्सटाइल के अंदर अगर तेजी बनती है तो trident के ऊपर उसका रब ऑफ इफेक्ट आना चाहिए, तो ये पॉसिबिलिटी है। फिलहाल जो है अगर हम चार्ट पर देखें तो क्या है, 36 के लेवल्स, 36 के लेवल पर एक बेस बना रखा है, वहीं से बार-बार सेलिंग ऊपर से आती है तो 36 के लेवल से वापस स्टॉक जो है उसके अंदर तेजी आ जाती है। तो ये 36 का लेवल यहाँ पर मालूम पड़ता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है स्टॉक के अंदर, तो इस 36 के लेवल पर नजर रखिए। स्टॉक के अंदर कोई गिरावट आती है तो वो 36 का लेवल नहीं टूटना चाहिए। जब तक 36 रुपए का लेवल इस स्टॉक के अंदर नहीं टूटता तब तक सब कुछ ठीक है, ये समझिए। लेकिन जैसे ही अगर 36 का लेवल टूटेगा और रिकवरी नहीं दिखती है तो फिर यहाँ पर जो है थोड़ा सा एक चिंताजनक बात हो जाएगी। लेकिन लग नहीं रहा है कि 36 का लेवल टूटेगा आसानी से, इस बात को ध्यान रखिए। हम काफ़ी हायर साइड है, हम 10% ऊपर है वहाँ से, तो ये इंपॉर्टेंट बात है। तो यहाँ पर नज़र रखिए 36 के लेवल पर। कोई अगर लेता है यहाँ पर नया निवेशक है, कुछ दिनों के लिए लेता है, कुछ भी हो ए टू जेड, आपको 36 के लेवल पर नज़र रखना चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। बाकी आप अपने ब्रोकर, अपने जो एडवाइज़र हैं कोई, तो उनसे आप बात करिए, उनसे समझिए trident के ऊपर ज़्यादा बेहतर है। लेकिन मेरे हिसाब से 36 का लेवल फिलहाल जो है वो स्ट्रॉन्ग लेवल बन सकता है। लेकिन जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो 3130 का लेवल होगा इस स्टॉक के अंदर, बहुत ही हाईली स्ट्रॉन्ग लेवल। फिलहाल जो है शॉर्ट टर्म में 36 का लेवल है। सो उम्मीद है आप इस बात को ध्यान रखेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और आप वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।